वेखम पुर माई चैनल हिंदी मैं सुने मेडम आपको हिंदी पढ़ाओंगी जैसे बच्छों हिंदी में बहुत कुछ ना लेजो लेकिन यहीं हम बेसिक लेवल नहीं आ रहा है हमें वर्ड माला से सुरुवात होती है आप्षर हम क्या करते हैं कि उसे ही भूल जाते हैं इसल हो वर्ड माला के इस्थिति होती है हम लोग Comprynary लेबल पे होती है जब यह पढ़ाया जाता है तो उस समय तो हम लोग की अवस्ता होती हो बसं किसी तär रटी ये तो ग्याण ही नहीं होता है कि क्या है इसले वास्तों में यह कैसे प्रम से रखा गये है उसमय मोहत्य करसम त तो यह सबसे पहले आपको पड़ाँगी ही हिंदी वर्ड मानदा क्या है तो पहले हमें जाना होगा Mr G और दूसरा बेंजन कुल भावन होते हैं लेकिने दो भावो में हम रखते हैं स्वरे और बेंजन यदि श्छो ओँ की हम स्वरें पड़ते हैं अउन्र को विजोरके पड़ते हैं तो इस तरह दिखते हैं लोग तो कुल कितने 13 वह पड़ें लेकिंग वास्तों में वह ता है देव नागरी लीव के अंशार होगी तो टॉटल किती होती है 11 वह लेकिन जो बेंजर है वह 41 होते हैं अब हम भी देखना है कि कौन-कौन से स्वर 11 शौरों में आते हैं और बेंचन कुल मिलाकर 41 क्यश्मनी तो सबसे पहले हम स्वर बताएं कि स्वर कैसे 11 हैं और पहले हम कैसे 13 पड़ते थी और किन स्वरों को निकाल दिया गया जिससे हिंदी में हम कितने बोले 11 तो 11 शौरू है तो आईए देखते हैं जैसे हमने का किस स्वर क्या है पहले हम जानने की कोशिश करती है कि श्वर है क्या श्वर वह होता है जिसे बीना किसी सहायता की बोल सकते हैं जिने बोलने में कोई जिजक नहीं होती है और आशानी सेम सरलता से बोल लेते हैं जैसे बोलना है आह जैस अब ये का क्या वेंजन है का क्या है वेंजन अब ये अधूरा है यह हलंत लगा दिया चोटा सा हम थीरे समुझते इसको का लेकिन जब इसमें एड करते हैं स्वार प्लस आ अब ये जो आ है ये मिल गया तो हलंत हड़ी जाएगा और जब हलंत हड़ गया ते संपूर्ट अधूरा हिदा तक हम उसे कभी उच्छाइए नहीं कर सकते हैं उसमें स्वार मिला हूँआ हुआ बीन स्वार की शाहता के एक भी ब्र्यसर को हम आशार बोल नहीं सकते हैं जैसे कहा है अशे नहीन सकते हैं अब देखे कौंप 하면 का साथर करते हैं आ ही दो ली लोगा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस और ग्यारा इसमें छूट क्या रहा है अब बताई तो छूट रहा है आपका अन आ क्या है उसको जानने की कोशिश करें क्यों निकाल दिया गया क्यों तेरा पड़ते थे क्यों अभी ग्यारा पड़ रही है तो आगे जाते हैं जैसे अन आंख जुए है आपने हमेशा बढ़ाएं का कोई अस्तित नहीं है यह विचारा कभी स्वर के उपर और कभी वेलजल के लगता रहता है इसका कोई अपना हस्तित तो नहीं है वो यह से एक वर्ड कहते हैं आयोग दुआ जिसकी कोई योगिता नहीं यह या तो यदि इसकी किंतिना तो स्वर में होती है और लवर जल्में यह कभी दे से हमने लिखा अंगूर छोड़ा सा सब अंगूर अभी यहा तो क्या हो गया यह यह इसका अस्तितों आपने शौतां करतेतो नहीं कभी इस आपने लिखेशा लग जाता है इसलिए हम इसको क्या मोलेंगे इसे कि आयोग गयरूआ क्यों कि ये कभ शनके करें पेसाइस से बौल दिया है से चोलिए प्राधा क्या जी से साथ लगए प्राधा dog तो आज ये पहली वीडियो थी मेरी आगे इसी तरह वीडियो लेके फिर मिलते रहेंगे वीडियो ऐसे लगे आप बताईएगा धन्यवाद